नमस्कार, आज के इस वीडियो में एक गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड, रिटायरमेंट से रिलेटेड एक अच्छी न्यूज़ देखने को मिली है। और इस रिटायरमेंट का जो है वो किसी किसी को फ़ायदा मिलेगा, हर एक को फ़ायदा मिले, नहीं मिलेगा। एज वहाँ पे बढ़ाई गई है, रिटायरमेंट एज। तो किसकी रिटायरमेंट एज बढ़ाई गई है वो यहाँ पे हम बात करेंगे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले अभी एक न्यूज़ आई है, उसमें बोला गया है कि हिमाचल में जो आपका जो अब साठ वर्ष की उम्र में रिटायर होंगे कर्मचारी, दो साल बढ़ गई नौकरी। जो अट्ठावन साल में रिटायर होते थे कर्मचारी, उनकी जो है साठ साल जो उम्र कर दी गई है। अब ये कौन से कर्मचारी हैं ये आपको मैं बताने जा रहा हूँ। देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है, हिमाचल प्रदेश प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन समिति के पाँच सौ से अधिक कर्मचारी अब साठ साल की उम्र में सेवानिवृत्त होंगे। यानी कि हिमाचल प्रदेश संसाधन प्रबंधन समिति के जो आपके पाँच सौ से अधिक कर्मचारी हैं वो साठ साल से साठ साल की उम्र में जो रिटायरमेंट अब होंगे। यह तमाम कर्मचारी विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से संचालित हो रहे प्रोजेक्ट में कार्यरत हैं। प्रदेश भर के इन कर्मचारियों को की सेवानिवृत्ति की आयु दो साल बढ़ा दी है। तो मतलब जितने भी ये सारे कर्मचारी हैं हिमाचल प्रदेश प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन समिति के, वो आपके विश्व बैंक से जुड़े हुए हैं और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से जो संचालित प्रोजेक्टों में कार्यरत करते हैं, काम करते हैं। तो इनकी जो है रिटायरमेंट एज आप जो है वो अट्ठावन से सात साठ वर्ष कर दी गई है। इसमें जो है वो चपड़ासी, चौकीदार और अन्य कर्मचारी जितने भी होते हैं वो इन सबको जो है फ़ायदा मिलेगा। पहले यह कर्मचारी अट्ठावन साल की उम्र में जो है सेवानिवृत्त होते थे, लेकिन बाईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को हुई कार्यकारी समिति की बैठक में आयु को बढ़ाने का समर्थन किया गया। इसके बाद फाइल को अंतिम मंजूरी के लिए सचिवालय भेजा गया। सचिवालय में इस संबंध में बाईस नवंबर को वन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव की अध्यक्षता में मंथन किया गया। इसके बाद इस निर्णय में सेवानिवृत्त स्वीकृति दी गई और अब N H N R M S के अधिक कर्मचारियों को नियमित करने के आदेश जारी हो गए हैं। इस निर्णय के साथ ही कर्मचारियों को अब दो साल अतिरिक्त सेवाकाल का मौका मिलेगा। इस बारे में अब मुख्य कार्यकारी अधिकारी एन आर एम एस ने आदेश जारी कर दिए हैं। यह सभी कर्मचारी जायका समेत अन्य परियोजनाओं में कार्यरत है। मुख्य कार्यकारी अधिकारी पवनेश कुमार शर्मा ने बताया कि सभी चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को अब दो साल अतिरिक्त सेवा का मौका मिलेगा। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ये जो है रिटायरमेंट एज सभी के लिए नहीं बढ़ाई गई है, साठ साल नहीं की गई, उनकी अट्ठावन साल ही है। लेकिन जो आपके हिमाचल प्रदेश प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन समिति की जो आपके पाँच सौ आपके जो कर्मचारी हैं, जिसमें आपके सफाई कर्मचारी भी आते हैं, चपरासी भी आते हैं और आपके अन्य कर्मचारी भी आते हैं, तो उनकी रिटायरमेंट एज जो है यहाँ पे ये बढ़ाई गई है। ठीक है, दो साल जो है इनकी अतिरिक्त रिटायरमेंट एज जो है वो बढ़ाई गई है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान देना है, हर एक की नहीं है, ये सिर्फ उन्हीं की है जो आपके हिमाचल प्रदेश प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन समिति के जो है वो मेंबर है। ठीक है, कार्य करते हैं उसमें। ठीक है, जो विश्व बैंक और जो आपके अन्य जो सहयोग, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की जो तहत जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं हिमाचल प्रदेश में उसके अंदर जो कार्यरत करते हैं, कार्य, कार्य काम करते हैं, उनकी रिटायरमेंट एज यहाँ पे बढ़ाई गई है। सो आज की वीडियो बस इतना ही है। कोई गलत बात बोली हो तो आप मुझे बता दीजिएगा। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही है। कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।